सो, आज हम Bhagavad Gita chapter ten the opulence of the absolute के श्लोक 36 को कवर करने वाले हैं। रोज की तरह पहले मैं संस्कृत में श्लोक को पढ़ूंगी, उसके इंग्लिश ट्रांसलेशन को देखेंगे और मीनिंग को समझेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। द्युत्यां चलयताम् अस्मि तेजस तेजस्विनाम् अहं जयोऽस्मि व्यवस्योऽस्मि सत्त्वां सत्त्ववताम् अहम्। I am also the gambling of cheats and of the splendid. I am the splendor. I am victory. I am adventure and I am the strength of the strong. तो भगवान श्री कृष्ण अपने बारे में अर्जुन को बता रहे थे। वहाँ पे उन्होंने बताया कि जो गैम्बलिंग में जो चीट्स निकलती है और जो भी सारी चीज़ें होते हैं उसमें भी कृष्ण भगवान है। जो स्प्लेंडर जिस जो महान कार्य करता है उसके अंदर भी वो बने हुए हैं। एंड वो विक्ट्री भी है, वो एडवेंचर भी है। And I am the strength of the strong. जो स्ट्रॉन्ग इंसान है उसके अंदर की जो स्ट्रेंथ है, जो विक्ट्रियस होता है उसके अंदर की जो विक्ट्री है, जो एडवेंचर, सब कुछ में वो एग्जिस्ट करते हैं। मतलब हमने बार बार ये देखा है, वो यही बता रहे हैं कि जितनी भी सारी चीज़ें दुनिया में है उन सब में वो विराज करते हैं। सो, यहाँ के एक्सप्लेनेशन को समझ लेते हैं। There are many kinds of cheaters all over the universe. Of all cheating processes gambling stands supreme and therefore represents Krishna. जो भी सुप्रीम चीज़ें हैं, जो भी महान चीज़ें हैं, जो सब भी सबसे बड़े चीज़ें हैं, चाहे नेगेटिव से नेगेटिव, पॉजिटिव से पॉजिटिव, उन सब में कृष्ण है। As a supreme Krishna can be more deceitful than any other man, क्योंकि वह सबसे शक्तिशाली है तो सबसे ज़्यादा धोखे धोखाधड़ी करने की क्षमता भी कृष्ण भगवान के अंदर है। As the supreme, Krishna can be more deceitful than any other man. If Krishna chooses to deceive a person, no one can surpass him in his deceit. His greatness is not simply one sided, it is all sided. तो सिर्फ ऐसा नहीं कृष्ण मतलब ही सिर्फ पॉजिटिव, वो चाहे तो नेगेटिव में भी बहुत महान कार्य कर सकते हैं। Among the victorious he is victory, he is the splendor of the splendid. मतलब सबसे बड़े जो विनर्स है उसमें भी वो है, एंड जो he is the splendor of the splendid, ठीक है। Among the enterprising and industrious, he is the most enterprising and most industrious. Among adventurers, he is the most adventurous, and among the strong, he is the strongest. तो सबसे ज़्यादा जो काम करते हैं, सबसे शक्तिशाली में भी वो है, सबसे ज़्यादा एडवेंचर में वो है, सबसे ज़्यादा जो मेहनती है उसमें भी वो है। When Krishna was present on earth, no one could surpass him in strength. Even in his childhood, he lifted Govardhana hill. No one can surpass him in cheating. No one can surpass him in splendor. No one can surpass him in victory. No one can surpass him in enterprise. And no one can surpass him in strength. तो चाहे चोरी हो, धोखाधड़ी हो, एंटरप्राइजिंग हो, विक्ट्री हो, हर चीज़ में वो महान है। इसीलिए तो कृष्ण को महाचोर भी बोला जाता है। सो, यही तक है श्लोक नंबर 36 ऑफ Bhagvad Geeta Chapter 10। अगले दिन हम श्लोक 37 को कवर करेंगे। तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे, जय श्री राम।